शार्ट नवीदी है और मैं UPL से हूँ, UPL का जो सर्विस बिजनस है जो आदश पार्म सर्विस है और यूनिमार्क उसको में इंडिया लेवल पे हैड़ करता हूँ जो मशीन लाया है उसकी खासियत क्या है और किस तरह से ख़वारन की जा रही है तो यह UPL की फालकन मशीन है इसका इसका भूम आगर आप देखांगे उसका विर्थ जो है वह अल्मोस्ट पीस फिट का इसका विर्थ है और आप एक दिंग के अंदर यह मशीन से अल्मोस्ट अराउंड 35-40 किलो मिटर्स का एरिया जो है उससे हम लोग उतने एरिया को हम जर्व इजाइसर जो है यह इसमें उस होता है जो मशीन है मशीन के साथ एक operator रहता है यह मशीन UPL पर स्थ चलो प्रोड़क्श करना है, कैसे उसको मिक्स करना हैं, कितना प्रेशर रखना है उसके लिए हमने हमारे operator को हमने train किया है और यह operator यह मशीन के साथ मुलोग अलग पर म्यूसिफल कॉर्पोरेशन के साथ काम करके अलग-अलग एरिया को सनिटाइज कर रहे हैं जिसमें मेजरली रोड से हैं स्ट्रीट से हैं पुली स्टेशन से और अलग-अलग सोशियल गेधरिंग की जगा है वहां पर जाके हम लोग सनिटाइज करते हैं क्या लगथा है ऐसी फवदनशन में आ सकता है यह बहुत ज़रूरी है कि कॉवीट-जरूस्टीस को ज़ीट जादा ace发 wird करें में knobs करें से लिए उब बखसे कर सकते को स्व कि संपад बहुत वहां है बहुत बड़े अडिया को च tenis कर तक तक कि इतना में जाचा कि तो अभी तक जो है पुर्य भारत वश में हमने 1000 लोगों की टीम बनाई है, 1000 से भी ज्यादा मशीन हमने डिप्लोई किये हैं और अलग-अलग जगा पे, अलग-अलग डिस्टिक लेवल पे, नगर परिशत पे, ग्राम पंचायद लेवल पे जाके हम लोग आज ये सब काम कर की जिया है है, अभी तक हमने अल्मोस 140 से भी ज़्यादा ग्राम पंचायदों में काम किया है और अल्मोस, आराऊंड 20 से भी ज्यादा डिस्टिक लेवल एरिया में हमने काम ऑना सीती में कल सेलेके आफने कवर कियberry अजिए हमने क्शार्ट किया था रोड नमबर 12 रोड नमबर 16 पर आज हम लोग हैं अभी हमारा मुम्रा में अभी हमने मशीन बेजा हैं और हमको लगता है यह 3-4 दिन के अंदर पूरे का पूरे एरिया को इलाके को अम लोग जो है वो उसको सेनिराइज कर लेए